गेट का मतलब होता है पाना या फिर लेना। दूसरा है गेट डाउन, इसका मतलब होता है नीचे जाओ। गेट अवे, इसे कहेंगे दूर हो जाओ। गेट हिम, उसे पकड़ो। गेट आउट, बाहर निकलो। गेट अप, उठ जाओ। गेट इट डाउन, इसे नीचे उतारो। गेट मी देयर, मुझे वहाँ ले जाओ। गेट ऑफ, उतर जाओ। गेट हिम नाउ, उसे अब ले आओ। हैविंग टू, इसका मतलब होगा करना पड़ रहा है। जैसे मुझे अंग्रेज़ी सीखना पड़ रहा है। I am having to learn English. मुझे वहाँ जाना पड़ रहा है। I am having to go there. मुझे तुमसे मिलना पड़ रहा है। I am having to meet you. मुझे जल्दी आना पड़ रहा है। I am having to come early. Began to, इसका मतलब होगा लगा, लगी या फिर लगे। जैसे जाने लगी या खाने लगा। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे ही बिगैन टू लाफ, वो हंसने लगा। ही बिगैन टू गो, वो जाने लगा। यू बिगैन टू क्राई, तुम रोने लगे। आई बिगैन टू थिंक, मैं सोचने लगा। आई बिगैन टू रीड, मैं पढ़ने लगा। यू बिगैन टू ईट, तुम खाने लगे। ही बिगैन टू रन, वो दौड़ने लगा। विल बी एबल टू, इसका मतलब होगा सकूँगा। जैसे मैं वहाँ नहीं जा सकूँगा। I will not be able to go there. मैं ये नहीं कर सकूँगा। I will not be able to do this. क्या तुम मुझसे बात कर सकोगे? Will you be able to talk with me. मैं इसे नहीं लिख सकूँगा। I will not be able to write it. Wish I had, इसका मतलब होगा काश मेरे पास। जैसे काश मेरे पास एक फ़ोन होता। I wish I had a mobile. काश मेरे पास तुम होती। I wish I had you. काश मेरे पास एक बड़ा घर होता। I wish I had a big house. काश मेरे पास एक घड़ी होती। I wish I had a watch. Will have to, इसका मतलब होगा करना होगा या फिर करना पड़ेगा। जैसे I will have to go, मुझे जाना पड़ेगा। He will have to see, उसे देखना पड़ेगा। You will have to come, तुम्हें आना पड़ेगा। He will have to do, उसे करना पड़ेगा। You will have to wait, तुम्हें इंतज़ार करना पड़ेगा।
हु एल्स इसका मतलब होगा और कौन या फिर और किसने। जैसे और कौन वहाँ जा रहा है, Who else is going there. और किसने इस काम को किया, Who else did this work. और कौन आज आया है, Who else has come today. और कौन तुम्हारे साथ खाना खा रहा है, Who else is having dinner with you. Such as इसका अर्थ है जैसा कि। एग्जाम्पल लेते हैं, मेरे पास कई चीज़ें हैं जैसे कि कंप्यूटर, मोबाइल आदि। I have many things such as computer, mobile etcetera. Beyond इसका मतलब होता है उस पार या फिर उसके आगे। अगर आपको कोई वस्तु दूर से नज़र नहीं आता है तब आप कहते हैं उस पार क्या है या फिर उसके आगे क्या है, तब आप बियॉन्ड का यूज़ करेंगे। जैसे What is beyond that river, उस नदी के उस पार क्या है। इन अ वाइल मतलब थोड़ी देर में, फॉर अ वाइल थोड़ी देर के लिए, क्वाइट ऑफन मतलब अक्सर, कॉन्टिन्यूसली लगातार, कॉन्टिन्यूअली मतलब रुक रुक कर, जस्ट नाउ बस अभी, टिल नाउ अब तक, नॉट येट अभी नहीं, नॉट हियर यहाँ नहीं, नॉट देयर वहाँ नहीं, ओवर हियर यहाँ पर, ओवर देयर वहाँ पर, सो अर्ली इतनी जल्दी, क्वाइट बिग काफ़ी बड़ा।